हेलो बच्चों, I am Rashmi your maths teacher. तो फिर से short trick के ऊपर आते हैं। तो एरिया रिलेटेड टू सर्कल से और उसके बाद वाली जो ट्रिक है वो आपकी ट्रिग्नोमेट्री चैप्टर से, जिन क्वेश्चन से आपको बहुत डर लगता है इन क्वेश्चन यानी कि 8.4 एक्सरसाइज से। तो पहले ये देखो, तो ये एरिया रिलेटेड टू सर्कल्स में ये वाला क्वेश्चन जो है हमारा ncert book का, तो calculate the area of the design region in common between the two quadrants of circles of radius 8 centimetre each. तो अगर ये क्वेश्चन आपका ऑब्जेक्टिव में आ जाता है तो आपको बहुत टाइम लगेगा उसको सॉल्व करने में, लेकिन यहाँ पर मैं एक short trick बताऊंगी, एक सिंपल सी चीज आपको याद रखनी है जिससे आप उसको सेकंड्स में सॉल्व कर लोगे। तो जब भी आपको एक स्क्वायर दिया हो और उसके अंदर इस तरह से लीफ बनी हुई हो, तो वहां पे आपको शेडेड रीजन का, इस लीफ वाले पोर्शन का अगर एरिया निकालना है तो वो आपका यहाँ पर होगा four by seven A square. तो ए स्क्वायर तो सिंपली याद हो जाएगा। ये आपका यहाँ पे क्या एक स्क्वायर है, स्क्वायर के लिए यहाँ पे एरिया क्या होता है, साइड स्क्वायर होता है। तो ये जो आपका शेडेड पोर्शन है ये याद रख लो कि ये फोर ओवर सेवन होता है। तो एक छोटी छोटी चीजें तो हम बहुत सारी याद रख सकते हैं ना, जहां पे हमारी इतनी मेहनत बच जाए। तो बस अब इसको सॉल्व करो और इसका आंसर आ जाएगा। तो ये आपका फोर बाय सेवन हो गया। ए यानी यहाँ पर कौन है, स्क्वायर की साइड। तो स्क्वायर की साइड यहाँ पर कितनी है, एट है, तो एट का स्क्वायर कितना हो गया, सिक्सटी फोर। तो ये आपका फोर फोर जा सिक्सटीन का यहाँ पर कितना हो जाएगा, सिक्स कैरी वन, और ये अगेन ट्वेंटी फोर और वन, तो ये two fifty six by seven centimetre square आपका एरिया आ गया। हो गया काम खत्म। देखो मैंने दस सेकंड भी नहीं लगे यहाँ पे इसको सॉल्व करने में। तो ये जब भी इससे रिलेटेड आपका क्वेश्चन आएगा, अब इससे के कॉम्प्लिकेट क्वेश्चन और होगा। अगर सेम फिगर है और आपको लीफ को ना शेड करके इस वाले पोर्शन को यहाँ पे शेड कर रखा है, तो आपको यहाँ पे क्या करना है, स्क्वायर के एरिया में से इस लीफ के, ये एक्चुअल में यहाँ पे क्या शेडेड रीजन इसका निकला ना, तो आप इसको सब्ट्रैक्ट कर देना अगर आपका ये वाला शेडेड रीजन यहाँ पर दिया हो तो। ठीक है, इतना सा तो आप याद रख लोगे। अब देखो एक और क्वेश्चन इसी बुक का करवाती हूँ, अब अभी जाके पीछे चेक कर लो, देखो यही आंसर आ रहा है। अब यहाँ पे फिर से देखो, ये आपका एक स्क्वायर है और इसके अंदर ये लीफ वाली यहाँ पे क्या बनी हुई, शेप बनी हुई है। तो find the area of the shaded region where A B C D is square of side, कितनी साइड है, टेन सेंटीमीटर है, and semi circle are drawn with each side of the square as diameter. तो डायमीटर की यहाँ पे जो, अ, स्क्वायर की जो साइड है उसको डायमीटर लेकर के और यहाँ पे क्या किया, ये सर्कल बनाए हुए, ये मतलब लीफ बनाई हुई है। ये यहाँ पर ये जो आपको दिख रहा है ना सेमी सर्कल, ये इस तरह से, ये सेमी सर्कल जो है वो इसके डायमीटर को, यानी कि ये जो है वो उस सर्कल का यहाँ पे डायमीटर है, तो रेडियस क्या हो जाएगा, इसका आधा हो जाएगा। तो ये भी हम बहुत सिंपली सॉल्व कर सकते हैं। आप यहाँ पे क्या करते हो, इस स्क्वायर को चार पार्ट में डिवाइड कर दो, तो ऑब्वियसली ये यहाँ पे मिड से पास हो रहा है, तो ये अगर मैं यहाँ पे इस तरह से ज्वाइन कर देती हूँ तो ये आपका यहाँ पे फाइव हो जाएगा, ये फाइव हो जाएगा, ये फाइव हो जाएगा, ये भी फाइव हो जाएगा। और सेम आप यहाँ पे भी ऐसे ज्वाइन कर दो तो ये भी फाइव हो जाएगा, ये फाइव, ये फाइव और ये फाइव हो जाएगा। तो ये चार स्क्वायर बन गए। सेम वही क्वेश्चन हो गया, एक स्क्वायर में एक लीफ है, हमें चार स्क्वायर में चार चीज चाहिए, तो फोर इंटू कितना था, four by seven side square. तो साइड यहाँ पे अब कितनी है, फाइव है, तो four into four by seven, तो ये आपका यहाँ पे फाइव हो गया ना, ये साइड इस छोटे स्क्वायर की साइड फाइव हो गई तो फाइव का स्क्वायर कितना हो गया आपका ट्वेंटी फाइव हो गया। तो फोर फोर था यहाँ पे, ये ट्वेंटी फाइव इंटू फोर करो तो हंड्रेड हो गया और ये आपका यहाँ पर कितना हो गया four hundred by seven centimetre square हो गया इजीली। तो ये शॉर्ट ट्रिक है जिससे आप ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बहुत इजीली सॉल्व कर सकते हो। अब दो क्वेश्चन मैं आपको दे रही हूँ, उसके आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना कि आपके वो आंसर्स कितने आए हैं और कितने जल्दी आए हैं। तो एक यहाँ पे देखो, आप कहोगे कि मैम आंसर तो यहाँ पे 57 आ रहा है, लेकिन आपने 400 बाई सेवन निकाला है। तो ये वाला जो फॉर्मूला है वो पाई की वैल्यू जब 22 बाई सेवन है ना तब का है। पाई की वैल्यू कब हो, 22 बाई सेवन होगा तो आपका एग्जैक्ट यही आंसर आएगा। लेकिन इस क्वेश्चन में इसने कहा है कि पाई की वैल्यू 3.14 है, तो आप इसको डिवाइड करके निकाल लो, इससे एग्जैक्ट आंसर तो नहीं आएगा बट आपको आइडिया लग जाएगा कि यहाँ पे कौन सा आंसर है। तो 400 बाई आप यहाँ पे जब 7 करोगे, यहाँ पे डिवाइड करके दिखा देती हूँ, ये हमने किया 400 को 7 से किया तो 5 टाइम गया 35, फिर अगेन 5 बचा 0 बच गया, तो 7 टाइम गया आपका 49, यहाँ पे एक रिमाइंडर बचा तो पॉइंट समथिंग कुछ आएगा, लेकिन आप ऑब्जेक्टिव में से आपको टिक करना है तो आप आइडिया लगा लोगे कि हाँ यही हमारा यहाँ पर आंसर है। अब आप यहाँ पे एक क्वेश्चन देखो, अगर ये क्वेश्चन आपका इसके अंदर, पहले मैं इसका एग्जांपल दे बता रही हूँ आपको, ये क्वेश्चन है, सेम क्वेश्चन है, यहाँ पे सेम लैंग्वेज है, बट ये जो स्क्वायर है उसकी साइड अब आपकी एट ना होकर के मैंने यहाँ पर सेवन कर दी। तो अब आप मुझे जल्दी से आंसर बताओ कमेंट बॉक्स में कि अगर इसकी साइड, स्क्वायर की सारी साइड अगर सेवन सेंटीमीटर है तो इसका आंसर यहाँ पे कितना होगा, इस शेडेड रीजन का एरिया यहाँ पर कितना होगा। और एक और क्वेश्चन मैं आपको इसी से रिलेटेड देती हूँ, ये वाला ही आपका यहाँ पर स्क्वायर है बट अब लीफ शेडेड नहीं है, अब शेडेड आपका ये वाला पोर्शन है। कौन सा वाला मैं आपको बताती हूँ। और दूसरा क्वेश्चन आपको सॉल्व करके बताना है, ये यहाँ पर शेडेड रीजन का एरिया निकालना है, तो आपको ये पता है ना ये लीफ वाले पोर्शन का एरिया तो अभी हमने निकाला था four into four by seven of side square करके, तो इसको आपको क्या करना है, स्क्वायर के एरिया में से यहाँ पर सब्ट्रैक्ट कर देना है, आपका आंसर आ जाएगा। तो ये आप मुझे आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना। और आई होप आपको ये शॉर्ट ट्रिक वाले मेथड बहुत अच्छे लग रहे हैं, तो अगर आपको और वीडियो चाहिए किस तरह की चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना। Thank you.